अक्टूबर माह का आखिरी सप्ताह बस शुरू होने वाला है और इस सप्ताह में यानी 21 से 27 अक्टूबर के बीच में कई ऐसे शुभ पर्व पड़ रहे हैं, कई ऐसे शुभ योग बन रहे हैं जिनकी वजह से वो खास दिन आपके लिए बहुत खास होने वाले हैं। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Amrita Astro में। और आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी 21 अक्टूबर से 27 अक्टूबर तक के साप्ताहिक तुला राशिफल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए इन सात दिनों में किस तरह के बदलाव आपको देखने को मिलेंगे, कौन-कौन से दिन आपके लिए अच्छे होंगे, किस-किस दिन क्या लाभ क्या सावधानी आपको रखनी होगी। तो बस एक छोटा सा निवेदन है कि चैनल पर अगर आप आ गए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो देखिए, इस महीने में शुक्र और चंद्रमा की स्थिति के अनुसार कई बड़े राजयोगों का निर्माण होगा, जिसमें से कुछ राजयोग बड़े अच्छे रिजल्ट लेकर आने वाले होंगे, खुशियां लेकर आने वाले होंगे। सबसे पहले मैं चंद्रमा की स्थिति के बारे में बात करूंगी। जब सप्ताह की शुरुआत होगी तो चंद्रमा अपनी राशि कर्क राशि में होंगे, उसके बाद वो सिंह राशि में जाएंगे, फिर कन्या राशि में जाएंगे, उसके बाद वो प्रवेश करेंगे तुला में। तो इन राशियों में जब चंद्रमा का गोचर होता है तो ग्रह के साथ मिलकर वो एक योग का निर्माण करते हैं। अब कर्क राशि में होंगे तो मंगल वहां विराजमान है, मंगल के साथ जब भी चंद्रमा होंगे तो महालक्ष्मी योग का निर्माण करेंगे। महालक्ष्मी योग का बड़ा ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। उसके बाद कन्या राशि में जाएंगे तो केतु के साथ चंद्रमा की युति होगी, बाद में फिर सूर्य बुध के साथ युति करके और साथ में चंद्रमा होंगे तो त्रिग्रही योग का निर्माण करेंगे, जो एक उत्तम रिजल्ट देने वाला योग कहा जा सकता है। इसके अलावा एक दिन ऐसा भी है जो बहुत विशेष दिन है और ये दिन है 24 अक्टूबर का दिन। अब ये दिन विशेष क्यों है? तो देखिए, 24 अक्टूबर का जो दिन है, इस दिन गुरु पुष्य नक्षत्र बना हुआ है। दिवाली से पहले हमेशा एक ऐसा नक्षत्र, एक गुरु पुष्य नक्षत्र आता है जो बहुत शुभ होता है। जैसे धनतेरस के दिन को माना जाता है, खरीदारी करने के लिए विशेष दिन माना जाता है, वैसे ही ये दिन होता है। तो 24 अक्टूबर को दिन वो होगा जब गुरु पुष्य नक्षत्र के साथ साथ सर्वार्थ सिद्धि योग का निर्माण होगा और साथ में रवि योग का निर्माण भी होगा, क्योंकि ये सभी योगों में बहुत ही योग, अच्छा योग माना जाता है। अब इस दिन आप क्या कर सकते हैं? इस दिन आप वाहन खरीद सकते हैं, संपत्ति खरीद सकते हैं, नए व्यापार, नई दुकान की शुरुआत कर सकते हैं, नए काम की शुरुआत कर सकते हैं, कोई इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। यानी ऐसी हर एक चीज के लिए ये दिन बहुत शुभ है। धनतेरस के दिन ना करके इस दिन भी आप करेंगे तो बहुत अच्छे रिजल्ट आपको उसको देखने को मिलने वाले हैं। भाग्य बहुत पूरा साथ आपका, आपका देने वाला है।
अब तुला राशि के लोगों के लिए ये सप्ताह कैसा रहेगा इसके बारे में जान लेते हैं। तो देखिए, ये जो सप्ताह है ये तुला राशि के जातकों के लिए सबसे पहले मैं अगर हेल्थ की बात करूं तो हेल्थ के लिहाज से ठीक ठाक है, आपकी सेहत में सुधार देखने को मिलेगा। आप आउटडोर गतिविधियों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे, अपनी जो एक खोई हुई एनर्जी है उसको इकट्ठा करने का कार्य करेंगे जिससे आपका जीवन बेहतर बन सके। केतु अब बारहवें भाव में है। बारहवें भाव में केतु आपके थोड़ा खर्चे करा सकता है और घर के किसी बड़े बुजुर्ग की सेहत पर भी खर्चा करा सकता है, तो उनकी सेहत का ध्यान रखें, यानी कि जो घर के बड़े बुजुर्ग हैं उनकी सेहत का ध्यान रखें। लेकिन आपके परिवार में आपका रुतबा बढ़ेगा, साथ ही परिवार के सदस्यों के साथ आपके रिश्ते भी बहुत बेहतर रहेंगे। ये सप्ताह आपके ज्ञान को चारों ओर फैलाने का है, लोगों को प्रभावित करने का है। खास तौर से इस सप्ताह में आप अपने घर के पास के किसी व्यक्ति को अपने अच्छे स्वभाव के कारण अपनी तरफ आकर्षित कर सकते हैं, यानी वो आपकी बातों से बड़ा सहमत दिखाई देगा, वो आपकी बातों से बड़ा इंप्रेस दिखाई देगा। करियर के नजरिए से देखा जाए तो शुरुआत तो बहुत ही कारगर रहने वाली है, क्योंकि बहुत से ऐसे लोग होंगे जो अपने जीवन के अहम सफर की शुरुआत करेंगे सप्ताह में, और ऐसा करने से पहले माता-पिता की इजाजत जरूर ले लें। कोई भी कार्य कर रहे हैं उनकी इजाजत के साथ कार्य करें आप, वरना बाद में उनकी आपत्ति होती है, आपत्ति दर्ज कराते हैं, दूसरों के सामने आपको शर्मिंदा होना पड़ता है, तो उस चीज को थोड़ा सा अवॉइड कर सकते हैं। अब स्टूडेंट्स की देखें तो उच्च शिक्षा ग्रहण कर रहे जो छात्र हैं उनके लिए समय काफी विशेष रहेगा। हर विषय को समझने में मदद मिलेगी, जिससे आप अपने भविष्य के लिए कोई बड़ा फैसला भी ले सकते हैं। अगर हम प्रेम जीवन की बात करें तो अगर आपके जीवन में कोई इस तरह की समस्या चल रही है जो आपको परेशान कर रही है, तो उस पर अपने पार्टनर से, आप वैवाहिक जीवन की मैं बात कर रही हूँ, अपने पार्टनर से खुलकर चर्चा कर सकते हैं, क्योंकि सप्ताह के खत्म होते ही इन सभी मुद्दों का समाधान हो जाएगा। अपनी भावनाओं को ज्यादा देर तक दबाकर ना रखें, क्योंकि कुछ समय बाद आप खुद निराश हो सकते हैं। तो तनाव को थोड़ा कम करने के लिए अपने पार्टनर से बातें करें, अपनी बातों को उनको समझाएं, अपने विचारों को उनके समक्ष आप जरूर रखें। आप में से जो लोग विवाह प्रस्ताव के बारे में सोच रहे हैं उन्हें हो सकता है बेहतर समय की प्रतीक्षा करनी पड़े, थोड़ी उनको प्रतीक्षा करनी पड़े, तो ऐसी स्थिति भी आपको देखने को मिल सकती है। बाकी यहाँ चंद्रमा की वजह से ऐसा रहेगा कि थोड़ा सा आय में जब शुरुआत होगी तो पहले दिन थोड़ी सी रुकावट आ सकती है, लेकिन चीजें जो है फिर ठीक होंगी। खर्चा भी होता हुआ दिख रहा है शुरुआत में।
मंगलवार का दिन और बुधवार का दिन आपकी चीजों को राहत देता हुआ दिखाई देगा। दोनों दिन अच्छे रहेंगे, पिछली परेशानियों को भूलेंगे, अपने काम पर फोकस कर पाएंगे। आपके जितने भी कार्य हैं वो सभी कार्य समय पर पूरे होंगे। इनकम में वृद्धि होगी, शत्रुओं पर आप हावी रहेंगे और भाग्य का सपोर्ट भी आपको देखने को मिलेगा। गुरुवार का दिन और शुक्रवार का दिन होगा, बहुत अनुकूल समय रहेगा, क्योंकि नए काम की योजना बना सकते हैं आप और सफलता भी आपको अपने कामों में मिलेगी। अटके हुए कार्यों में गति भी आएगी, परिवार से सहयोग की प्राप्ति भी होगी और शनिवार का दिन भी उतना ही उत्तम और अच्छा रहने वाला है, क्योंकि यहाँ धन प्राप्ति के योग बनेंगे तुला राशि के लोगों के लिए। धन प्राप्ति के योग बनेंगे और साथ में जो 24 अक्टूबर का दिन मैंने बताया था, 24 अक्टूबर का दिन कौन सा दिन है? जो गुरु पुष्य नक्षत्र का दिन है। तो इस दिन अहोई अष्टमी का दिन भी है, जो बहुत ही शुभ योग में पड़ रही है। इस दिन पूजा पाठ करेंगे। ये दिन संतान की लंबी आयु के लिए, आरोग्य के लिए ये व्रत किया जाता है, तो बहुत ही उत्तम दिन में पड़ेगा। तो हम ये कह सकते हैं ये सप्ताह जीवन में बहुत सी चीजों में बदलाव, बहुत सी खुशियां लेकर आएगा। आसपास आपके पास जो एक ऑरा है वो काफी अच्छा रहेगा, गुणवत्ता समय आप बिता पाएंगे और कई मौके भी आपको मिलेंगे। अपने मन की संतुष्टि के लिए, शांति के लिए आप हर एक अवसर का लाभ भी उठाएंगे और हर एक अवसर का, अवसर का लाभ आपको उठाना भी चाहिए। जो भी आपके पास समय है उस समय का सदुपयोग करें। उस समय का सदुपयोग करेंगे तो चीजें जो है बेहतर तरीके से दिखाई देंगी। और संभव हो तो अपने वरिष्ठ को प्रभावित जरूर करें, यानी ऑफिस में आपके बॉस हैं, आपके वरिष्ठ हैं, उनको प्रभावित करें अपने काम से, क्योंकि ये समय है अपने आप को ऊपर लेकर चलने का। प्रमोशन पाना चाहते हैं तो ये समय सबसे बेस्ट है, आप अपने कार्यों की तरफ पूरी तरीके से ध्यान दें। और अपने करियर को बदलना चाहते हैं तो भी आपके लिए अच्छा समय दिख रहा है करियर को बदलने के लिए। व्यवसायिक तौर पर भी इस समय आपका प्रदर्शन काफी अच्छा रहेगा, उत्तम रिजल्ट मिलेंगे। और ये जो नक्षत्र था ना, गुरु पुष्य नक्षत्र, ये खुशियां लेकर आया है। ये व्यापार में कोई बड़ा ऑर्डर आपको दिला सकता है, प्रोजेक्ट आपको मिल सकता है, कमाई के नए जरिए आपके लिए खुल सकते हैं। यहाँ तक कि जो पार्टनरशिप में बिजनेस कर रहे हैं, व्यापार में समस्याएं थी तो वो खत्म हो सकती हैं। आप परिवार या दोस्तों के साथ किसी ट्रिप पर जाने का प्लान कर सकते हैं और अध्यात्म की तरफ भी आपका झुकाव रहेगा। तो काफी ज्यादा अच्छा है, खुशियों का आगमन रहेगा, उत्तम समय ये आपके लिए रहेगा। तो दोस्तों और अधिक अच्छी जानकारियों के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।